नमस्कार, आप देख रहे हैं Rad News. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। महागठबंधन में रार के बाद अब बिहार की मौजूदा सरकार की उम्र सीमा को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं। अफवाहों का बाजार गर्म है कि नीतीश सरकार बहुत ज़्यादा दिन की नहीं है और कभी भी जा सकती है। इसी मसले पर हम बात करने के लिए आए हैं RJD के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष उदय नारायण चौधरी जी के पास। आइए उन्हीं से जानते हैं कि बिहार की नीतीश सरकार की उम्र सीमा क्या है। सर, आप ही बताइए बिहार की जनता को कि बिहार सरकार की जो मौजूदा सरकार है बिहार की, उसकी उम्र सीमा क्या है।
सरकार की उम्र सीमा से ज़्यादा पहले यह जानने का कोशिश कीजिए कि ये गठबंधन कितने दिनों तक चलेगी। एक साजिश के तहत भारतीय जनता पार्टी प्रचार कर रही कि यह गठबंधन नहीं चलेगा। मैं उनको बताना चाहता हूं कि यह गठबंधन अटूट हुआ है और ये चलेगी, इसको कोई हिला नहीं सकता।
गठबंधन अटूट है, इसे कोई हिला नहीं सकता। जो RJD के वरिष्ठ नेता हैं और ख़ास करके जेडीयू के नेतृत्व जो हैं, उनकी ओर से भी ये बात कही जा चुकी है। लेकिन सर, बीजेपी की ओर से बार बार ये कहा जा रहा है कि जेडीयू के कई विधायक हमारे साथ हैं और कभी भी महाराष्ट्र वाला खेला यहाँ भी हो जाएगा।
तो उनको करने से हम कोई रोके हुए हैं, कर ले। उनको बीजेपी को करने से महाराष्ट्र का खेला उनको किसी ने रोका तो है नहीं, लेकिन हम इतना ही जानते हैं कि ये जो गठबंधन में जो विधायक लोग हैं, इतना मजबूत विधायक है कि बीजेपी में ये ताकत नहीं किसी विधायक को खरीद ले।
जी जी जी, बीजेपी में ताकत नहीं है, लेकिन सर जेडीयू के कई नेता जिन्हें tejashwi yadav जी बयानवीर की संज्ञा दे चुके हैं, लगातार इस तरह की बयान दे रहे हैं जो कहीं ना कहीं बीजेपी के मनोबल को बढ़ाता है। या ये चर्चा भी है कि जेडीयू के कई नेता ऐसे हैं जो बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं। तो क्या आपको लगता है कि सचमुच ऐसा है कि मतलब सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की जा रही है कुछ लोगों के द्वारा?
उन बयान वीरों के बारे में मैं नहीं कह सकता, ये तो उनकी पार्टी उनके बारे में निर्णय लेगी, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ कि उसका गठबंधन पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है दूर दूर तक।
गठबंधन अटूट है और जो कुछ राजद के नेतृत्व में फैसला लिया है वो पूर्ण सोच समझ के लिया है। बड़ी पार्टी होते हुए भी अपने राजहित में, देश हित में इस काम को किया है, जिससे कि संविधान के ऊपर जो खतरा है उसको बचाया जा सके, जो पढ़ाई, कमाई, सिंचाई, दवाई की जो बात है उसको आगे लाया जा सके और इंसान और इंसान के बीच में नफरत जो पैदा करने की साजिश की जा रही है अब तक, उसको समाप्त किया जा सके।
बिल्कुल। आखिरी सवाल सर, कहा जा रहा है कि जिस तरह से नीतीश जी ने कह दिया कि 2025 का जो चुनाव होगा tejashwi yadav के नेतृत्व में होगा, कहते कि इससे जेडीयू के या एक खास वर्ग के जो नेता हैं वो सदमे में हैं।
नीतीश जी को लगा तो उन्होंने कहा, और tejashwi yadav में कोई ऐसा कमी है क्या कि नहीं हो सकता है मुख्यमंत्री? मुख्यमंत्री होने के जो सभी गुण हैं उनमें मौजूद है, काबिलियत है, समझने की शक्ति है, हर तरह की स्थिति है जिसमें tejashwi yadav बन सकते हैं। समय आएगा, समय पर होगा। अभी हड़बड़ी क्या है? tejashwi yadav ने तो जानबूझ के nitish kumar जी को अपना मुख्यमंत्री बनाया है, राजहित में बनाया है, देश हित में बनाया है और इसका बहुत मलाल हो गया है भाजपा के लोगों को, बेचैनी है, दर्द है, उनको पेट में दर्द हो रहा है कि कैसे ये टूटे, तो तरह तरह का भ्रम फैला रहे हैं। हमारे नेता, rashtriya janata dal के नेता पर केस मुकदमा फिर से खुलवा रहे हैं, पुराना पुराना केस जिसका कोई वजूद नहीं है, पहले समाप्त हो चुका है, उन केसों को भी खुलवा रहे हैं। लेकिन आम जनता पर इसका कोई असर नहीं पड़ने वाला है। सरकार, ये जो गठबंधन है ये चलेगी।
जी जी, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद रैड नेटवर्क को मैं देता हूँ।
तो ये थे RJD के वरिष्ठ नेता और बिहार विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी जी, जिनका कहना था कि महागठबंधन अटूट है, मतलब कि सरकार जो बिहार की मौजूदा सरकार है वो अब उसकी उम्र सीमा लंबी है और वो अपना कार्यकाल पूरा करेगी। जो अफवाह उड़ाए जा रहे हैं वो बीजेपी की ओर से उड़ाए जा रहे हैं ताकि लोगों में कन्फ्यूजन पैदा हो। Yogesh Chakraborty, Rad News, Patna.